सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। जी हाँ दीदी, आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आप सभी का प्यार दीदी हमारे इस चैनल को बहुत ही ज़्यादा मिल रहा है, इसके लिए तहे दिल से आप सभी की मैं शुक्रिया अदा करती हूँ और धन्यवाद करती हूँ। जी हाँ दीदी, आप अपना प्यार इसी तरह हमारे चैनल पे बनाए रखें और मैं भी दीदी आपके पास नई नई योजनाओं के बारे में और जानकारियों के बारे में अवगत कराती रहूँगी। आप सभी से अनुरोध है कि हमारे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ दीदी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने समूह के बैठक में जाकर अपनी दीदियों से सब्सक्राइब कराइए और ग्राम संगठन में सीएलएफ में जहां भी आप जाइए Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कराइए। क्यों कराइए? इसलिए कि जो दीदियां समूह में जुड़ी हैं उनको Prerana tv Channel से जुड़ना ही जुड़ना है, क्योंकि आपको हर प्रकार की जानकारियाँ, जी हाँ सच्ची हकीकत से वास्ता आप लोगों को मैं हकीकत से वास्ता कराती हूँ। जी हाँ, मेरे वीडियो पे आप कोई फेक वीडियो नहीं पाइएगा, जो हकीकत है, जो सही है वही वीडियो पाइएगा। जी हाँ, मैंने कई वीडियो देखे दीदी, कुछ में ये थंबनेल लिखा था समूह सखी को समूह से मिलने वाले पाँच लाभ। जी हाँ, पाँच लाभ आज मैं इसी पे डिस्कस करूँगी आप सभी के साथ। जी हाँ, वो पांच लाभ कौन से हैं जो समूह सखी को समूह द्वारा मिलते हैं। तो कोई फेक वीडियो पे ध्यान ना दें। जी हाँ, फेक वीडियो दिखा कुछ रहता है और बताते कुछ और है, ये नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारे प्रिय बहनें, हमारी दीदियाँ जो हैं अपना कीमती समय हमारे लिए देती हैं, अपना समय हमारे वीडियो के लिए देती हैं, इसलिए मैं उनको जो है सही जानकारी दूंगी, सटीक जानकारी दूंगी, जो कि हमारी दीदी समझ सकें, जो हकीकत है। कोई फेक वीडियो नहीं है हमारे चैनल पे। जी हाँ, Prerana tv Channel पे कोई फेक वीडियो नहीं है, हकीकत है। मैंने अपना सब पे नंबर दे रखा है दीदी, इस वीडियो में भी आप नंबर नोट कर लीजिए। अगर आपके समूह में कोई दिक्कत है, कोई परेशानियां हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकती हैं। जी हाँ दीदी, हमारा मोबाइल नंबर है, लिख लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. जी हाँ, ये हमारा मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर दीदी दोनों है, आप कॉल कर सकती हैं। जब आपके समूह में कोई अगर समस्या हो तो हमसे कॉल कर सकती हैं। कुछ दीदियों ने मुझे मैसेज भी किया है, मैं उसको रिप्लाई ज़रूर दूंगी, थोड़ा दीदी हमको समय दीजिए। तो ये चीज़ें जो हैं आप लोग को ध्यान में देनी है। पहली बात तो दीदी, आप जब समूह की मीटिंग करती हैं पांच सूत्र का पालन जरूर करते रहिए, क्योंकि पांच सूत्र का पालन करेंगी तभी आपका समूह सक्रिय माना जाएगा और अच्छे से चलेगा। आइए आपको अब मैं ले चलती हूँ समूह सखी को समूह से मिलने वाले पांच लाभ, जो अब मैं आपको हकीकत बताती हूँ। देखिए दीदी, जो समूह सखी दीदियाँ होती हैं उनको महीने में बारह सौ रुपये मिलते हैं। जी हाँ, मासिक बारह सौ।
अब इस बात पे आप ध्यान दें, समूह सखी दीदी को बारह सौ रुपये महीने मिलते हैं, वो भी जब समूह सखी सक्रिय हों, अच्छा काम करके दिखाती हूँ, तब उनको पहली बार पैसा जोड़कर मॉडल वन का उन्होंने अगर ट्रेनिंग दे रखा है तो उनके हिसाब से उनका मानदेय जोड़कर पहली बार पाँच हज़ार रुपये समूह के खाते में आते हैं। जी हाँ, किसके खाते में? समूह के खाते में। जो दीदी समूह में जुड़ी हों, जिस समूह में जुड़ी हो, पहले समूह के खाते में आते हैं पाँच हज़ार। उसके बाद दूसरा पैसा उनका ग्राम संगठन में आता है दस हज़ार रुपये। जी हाँ, वो जिस हिसाब से अपनी ट्रेनिंग दी हो, लिख पढ़ के अपना पूरा बायोडाटा क्लस्टर में जमा करती हैं, ब्लॉक पे जमा करती हैं, तो दस हज़ार। उसके बाद अग्रिम राशि भर के जाती है, उस हिसाब से उनका मानदेय बनकर आता है। लेकिन ये आप लोग ध्यान दें, समूह सखी को हर महीने बारह सौ रुपये बनते हैं। जी हाँ, उसके बाद आने जाने का भाड़ा, किराया, वो सारा जो है ग्राम संगठन वाहन करता है। जी हाँ दीदी, ग्राम संगठन वाहन करता है। वो भी अगर पर्सनली अपने किसी कार से जाएंगी ब्लॉक में तो उसके लिए ग्राम संगठन वाहन नहीं करेगा, लेकिन अगर समूह के काम से जाएंगी तो उनका भाड़ा किराया जो है वो ग्राम संगठन वाहन करता है, लेकिन उनको ग्राम संगठन के ही काम से जाना होगा, ना कि पर्सनल। ये हो गई दो बातें। तो फेक वीडियो दीदी नहीं है, जैसे बताते हैं लोग पांच समूह सखी को पांच लाभ कौन कौन से। तो चलिए दीदी, एक लाभ है दीदी को समूह सखी जो पहले तो मानदेय मिलता है, उसके बाद सखियां स्वयं सहायता समूहों के लिए समूह सखी की भूमिका भी निभाएगी। एक बैंकिंग, जी हाँ, एक बैंकिंग सखी पर करीब, क्योंकि समूह सखी अधिकतर ही बैंक सखी बनाई गई हैं। जी हाँ, बीसी सखी, समूह सखी ही अधिकतर जो है बीसी सखी बनी है। जिस गांव में निपुण समूह सखी न हो उस गांव में थोड़ा बीसी सखी बन रही हैं। तो आप ध्यान दें, समूह सखी ही बीसी सखी बनाई जा रही हैं। सखियां स्वयं सहायता समूहों के लिए समूह सखी की भूमिका भी निभाएंगी। एक बैंकिंग सखी पर करीब, जी हाँ, करीब एक लाख दो हजार दो सौ रुपये खर्च आएगा। इस धनराशि में से, जी हाँ, इस धनराशि में से प्रशिक्षण पर चौबीस सौ रुपये, जी हाँ दीदी, प्रशिक्षण पर चौबीस सौ रुपये, पुस्तक व सर्टिफिकेट, जी हाँ, पुस्तक व सर्टिफिकेट पर आठ सौ रुपये, इक्विपमेंट पर पचास हज़ार, जी हाँ, डिवाइस खरीदने के लिए पचास हज़ार सरकार दे रही है। और आप लोग सोचते होंगे दीदी को अगर जो है पचास हज़ार डिवाइस के लिए दे दिया गया तो आउट गोइंग कैसे करेंगे? जी हाँ, मनी ट्रांसफ़र जब वो करेंगी तो उनके पास भी कुछ पैसा रहना चाहिए, उसके लिए सरकार उन्हें पच्चीस हज़ार रुपया दे रही है। जी हाँ, फैसिलिटी पर पच्चीस हज़ार रुपये दे रही है, जिसे बोलते हैं ओवर ड्राफ्ट। जी हाँ, ओवर ड्राफ्ट बोलते हैं। पच्चीस हज़ार ओवर ड्राफ्ट देगी जो उनके खाते में रहेगा। वो दीदियाँ सुबह बैंक जाकर खाते से पैसा निकाल कर लाएंगी, दिन भर पैसा वितरण करेंगी, जमा करेंगी, शाम में जो उनका पैसा बचेगा, जी हाँ सभी दीदियाँ ध्यान दें, पहले तो सुबह जाके पैसा ओवर ड्राफ्ट का पच्चीस हज़ार निकाल के लाएंगी, दिन भर आउट गोइंग करें जिसको पैसा देना है। जी हाँ, पेमेंट से Aadhaar M enable payment system से जो है वो सबको पेमेंट करेंगी और पैसा भी जमा दीदी करेंगी। लेकिन जब शाम हो जाएगा, उनके पास जो भी पैसा अधिक अगर हो गया जमा, तो उस पैसे को ले जाकर दीदी बैंक में जमा कर देंगी। और उसके साथ ही दीदी को चार हज़ार रुपये महीने छः महीने दिए जाएंगे। जी हाँ, छः महीने चार हज़ार रुपये बस सरकार देगी, इस बात का विशेष ध्यान दें। बस छः महीना चार हज़ार रुपया देगी, छः महीना चौबीस हज़ार। और हो सके तो सरकार समूह सखियों के तौर पे अगर उनको रखेंगी तो बारह सौ रुपये और भी दिए जाएंगे। जी हाँ, कुल मिला के बावन सौ रुपया दीदियों को हो जाएंगे। तो अभी तो कंफर्म मैं भी नहीं हूँ कि बारह सौ देंगे या नहीं देंगे, जब मैं कंफर्म होंगी तो आपको सही सूचना दूंगी। मैं फेक वीडियो नहीं बनाती हूँ, तो इसलिए बता दूँ कि चार हज़ार रुपये जो दीदी वो तो देगी ही छः महीना सरकार, और जो दीदियाँ आउट गोइंग करेंगी, then लेन करेंगी, उससे जो उनका परसेंटेज बनेगा वो पैसा दीदी के पास रहेगा। जी हाँ, क्योंकि पैसा जमा करेंगी, निकासी करेंगी, उसका तो परसेंटेज बनेगा, खाता खोलेंगी उसका परसेंटेज बनेगा, उसके बाद जो दीदियाँ बीमा कराएंगी उसका परसेंटेज बनेगा, जो भी उनको काम दिया जाएगा उसमें उनको दीदी को कुछ तो कुछ परसेंटेज बनेगा। तो दीदी जो भी समूह सखी हैं, जो भी बीसी सखी बनी है, उनके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा ये योजना। जो दीदी चयनित हो गई है बीसी सखी, वो अगर मन लगा के काम करेंगी तब, जी हाँ, मन लगा के काम करेंगी तो पंद्रह बीस हज़ार रुपये से कम नहीं कमा सकती। जी हाँ, लेकिन उनको जब बीसी सखी के तहत जोड़ा जाए या उनका जब जुड़ जाए, उनको डिवाइस मिल जाए, तो सभी दीदियों से अनुरोध है वो ज़्यादा से ज़्यादा जनधन योजना वाले खाते खोलें और आउट गोइंग करने के प्रयास करें। हर उस गांव में जाएं, हर उस गली में जाएं जहां वृद्धा लोग रहते हैं। जी हाँ, दादी रहती हैं, दादाजी रहते हैं, जो वृद्धावस्था में हैं, जो विकलांग हैं, जो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, पैसा निकासी करने के लिए बैंक तक नहीं पहुंच रहे हैं, वहाँ दीदियाँ खुद जाएं और उन वृद्ध अवस्था में जो इस समय है उनके पास जाके लेन देन कराएं। जी दीदी, अगर ये लेन देन कराएंगी, जितना ज़्यादा आप आउट गोइंग करेंगे उतना ज़्यादा आपका परसेंटेज बनेगा। तो आप लोग कोशिश करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा गांव में घूमने का, या तो सबसे कॉन्टैक्ट नंबर ले लीजिएगा कि जो भैया या दादा दादी को अगर पैसे की ज़रूरत हो तो कॉल कर दें, आप उनके घर जाइएगा, पैसा निकासी करके उनको दे दीजिएगा, ये आपका भी फ़ायदा होगा। और जो वृद्ध अवस्था में दादी दादा हैं, बूढ़े लोग हैं, उनको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। जिसलिए सरकार ने जोड़ा है बीसी सखी को हर गली में। जी हाँ, हर गली में जाना है, हर गरीबों के पास जाना है, वृद्धाओं के पास जाना है और विकलांगों के पास जाकर पैसा निकासी करके देना है। तो आज के वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो दीदी पसंद आ रहा हो तो लाइक सब्सक्राइब तो बनता है, तो आप लोग लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जी हाँ दीदी, आप सभी से निवेदन है कि दीदी हमारे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और अपने बैठकों में जाकर सब्सक्राइब भी कराइए, क्योंकि आपसे ही जुड़ी मैं हूँ और मुझसे जुड़ी आप हैं। अगर आप मुझसे जुड़ी रहेंगी तो मैं भी आपको निराश नहीं करूंगी। सरकार द्वारा, जी हाँ, केंद्र सरकार द्वारा, मुख्यमंत्री द्वारा जो भी योजनाएं आएंगी या समूह में एनआरएलएम द्वारा जो भी डे एनआरएलएम के द्वारा जानकारियाँ होगी, जो भी योजनाएं चलेंगी, सबसे पहले आपके पास आएगा। जी हाँ, Prerana tv Channel के साथ आप लोग जुड़े रहिए और मैं भी आपके साथ जुड़ी रहूँगी। तो आज के वीडियो में दीदी इतना ही। प्लीज़ दीदी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और दीदियों से कराइए, क्योंकि गरीबों के भविष्य का सवाल है। धन्यवाद।